Hello friends, it's Sapna, welcome my channel. I hope you all doing well. So friends, आज हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं बिटकॉइन के बारे में, क्योंकि बिटकॉइन ने यहाँ पर हाल ही में अपना क्रॉस किया है ऑल टाइम हाई, और जिस तरीके से मैंने आपको प्रिडिक्ट किया था अपनी लास्ट वीडियो के अंदर कि बिटकॉइन यहाँ पर ऑल टाइम हाई को बहुत ही जल्दी ब्रेक कर सकता है, और एज इट इज़ वैसा ही हुआ है। सो, अब यहाँ से क्या हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं बिटकॉइन में, और साथ ही साथ क्या बिटकॉइन अब हमें $25,000 पर देख सकता है, इसी के बारे में आज इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। सो अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, और ऐसे ही और अर्निंग से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर कि आप चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दें। सो, बात करें बिटकॉइन के बारे में तो बिटकॉइन ने यहाँ पर क्रॉस किया 2017 का अपना ऑल टाइम हाई, एंड जिसका हम सभी लोग यहाँ पर काफ़ी दिनों से वेट कर रहे थे। एंड यहाँ पर मैं बिटकॉइन को लेकर स्पेशली काफ़ी ज़्यादा बुलिश थी, क्योंकि मैंने अपने नवंबर मंथ के जो कॉइन्स आप लोगों के साथ शेयर किए थे उनके अंदर भी बिटकॉइन को इंक्लूड किया था और आपको अराउंड थर्टीन थाउजेंड डॉलर पर बिटकॉइन को परचेज करने के लिए सजेस्ट किया था। एंड अगर आपने उसको फॉलो किया होगा तो आप सोच सकते हैं कि आपको नवंबर मंथ के अंदर ही अंदर बिटकॉइन ने काफ़ी अच्छा बेनिफिट दिया होगा। अब यहाँ पर मैंने आप लोग को ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है बिटकॉइन के बारे में कि दिसंबर मंथ जो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है बिटकॉइन के लिए। एंड दिसंबर मंथ के अंदर एक हम काफ़ी अच्छा स्पाइक जो है बिटकॉइन में यहाँ पर एक्सपेक्ट कर पाएंगे। ऑलरेडी बिटकॉइन ने काफ़ी अच्छा बेनिफिट दिया है, बट अभी भी बहुत सारे लोग हैं जो बिटकॉइन को लेकर बुलिश हैं, एंड मैं भी यहाँ पर बिटकॉइन को लेकर बुलिश हूँ, क्योंकि जो सिचुएशन चल रही है, जो सिनेरियो चल रहा है बिटकॉइन को लेकर एंड क्रिप्टो मार्केट को लेकर, वो काफ़ी ज़्यादा बुलिश यहाँ पर है एंड काफ़ी सारी पॉजिटिव न्यूज़ भी यहाँ पर निकल करके आ रही हैं। सो ऐसे में अगर हम बात करें क्या बिटकॉइन अब हमें ट्वेंटी फाइव थाउजेंड डॉलर पर दिखने वाला है, क्या हम यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सो यहाँ पर करेंगे टेक्निकल एनालिसिस बिटकॉइन की एंड जानेंगे कि हम यहाँ पर कैसे अभी बिटकॉइन से बेनिफिट निकाल सकते हैं। बट उससे पहले मैं आप लोग को यहाँ पर इंट्रोड्यूस कराना चाहती हूँ एक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग एंड इनोवेटिव प्रोजेक्ट के बारे में, जिसका नाम है स्टोबॉक्स। बात करें अगर माल्टा ब्लॉकचेन कॉन्फ्रेंस की तो उसके अंदर ये अवार्ड विनर रह चुके हैं। एंड बेसिकली जो प्रोजेक्ट है स्टोबॉक्स, ये यहाँ पर फोकस करता है सिक्योरिटीज टोकनाइजेशन के अंदर। यहाँ पर बेसिकली जो डिजिटल सिक्योरिटीज होती है एसटीओ, उसके अंदर ये फोकस करता है एंड रिकॉग्नाइज करता है सर्विस प्रोवाइडर्स को। अगर बात करें हम स्टोबॉक्स की तो एसटीओ के अंदर जो अभी तक सबसे बड़ा इवेंट कराया है वो स्टोबॉक्स ने कराया है। इसकी सारी की सारी जो डिटेल्स है वो आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर बात करेंगे अगर स्टोबॉक्स के बारे में तो बहुत ही जल्दी यहाँ पर इनका क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज लॉन्च होने वाला है, जो कि मेनली यहाँ पर सपोर्ट करेगा एसटीओ एक्टिविटीज़ को। तो काफ़ी सारे डेवलपमेंट ऑलरेडी यहाँ पर चल रहे हैं इस प्रोजेक्ट के अंदर। एंड यहाँ पर अगर बात करें इनके टोकन के बारे में तो इनका टोकन आपको कॉइन मार्केट कैप के ऊपर मिल जाएगा।
एस टी बी यू के नाम से आपको ये टोकन अवेलेबल मिल जाएगा। यहाँ पर करंट की प्राइस की बात करें तो इसका प्राइस चल रहा है 0.14 डॉलर के राउंड पर एंड यूनिस्वैप, प्रोवेट, कॉइन्सबिट जैसे एक्सचेंज के ऊपर ये ऑलरेडी यहाँ पर लिस्टेड है। साथ ही साथ स्टोबॉक्स ने कोलैबोरेट किया है with the digital authority to drive the financial innovations. Means यहाँ पर जो रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है वो गवर्नमेंट की तरफ से यहाँ पर एक लाया जाएगा, जिसके बेस पर यहाँ पर जो वर्चुअल एसेट है या फिर सिक्योरिटी टोकन्स हैं, पेमेंट टोकन्स हैं and other crypto virtual asset जो है यहाँ पर वो उस रेगुलेटरी फ्रेमवर्क के अकॉर्डिंग ही यहाँ पर वर्क करेंगे। अगर बात करते हैं इनकी टीम के बारे में तो उनकी टीम काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, काफ़ी एक्सपीरियंस लोग इनकी टीम में इन्वॉल्व हैं, काफ़ी बेटर तरीके से यहाँ पर वर्क कर रहे हैं एंड इनका न्यू प्रोडक्ट भी यहाँ पर आने वाला है। जैसा मैंने आपको बताया था कि इनका एक्सचेंज यहाँ पर बेसिकली आने वाला है, तो उसके लिए इनकी जो टीम है वो काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पर वर्क कर रहा है। साथ ही साथ इन्होंने एक यहाँ पर एक बुक भी रिटर्न की है जो कि बेस्ड है यहाँ पर सिक्योरिटी टोकन ऑफरिंग के लिए। इनके वेबसाइट के ऊपर ये अवेलेबल है, आप वहाँ से जा करके इस बुक को रीड कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन जो है वो यहाँ पर अवेलेबल है। एंड जो इनकी बुक है उसका नाम है basically how to attract investments with S T O. So, uh, means overall जो एस टी ओ होते हैं उनको किस तरीके से ये प्रेजेंट करेंगे एंड किस तरीके से आप जो फंड है वो रेज कर सकते हैं यहाँ पर, साथ ही साथ किस तरीके से जो रेगुलेशंस है वो लगा सकते हैं, ये सारी चीज़ों को ध्यान में आप रख सकते हैं अगर आप स्टोबॉक्स के साथ एस टी ओ अपना लॉन्च करते हैं। बात करें इनके रोड मैप के बारे में तो अपने रोड मैप के अकॉर्डिंग ही यहाँ पर वर्क कर रहे हैं एंड उसी के अकॉर्डिंग ही यहाँ पर जो डेवलपमेंट है फर्दर वो यहाँ पर लेकर के आ रहे हैं। सो जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पर दिसंबर 2020 के अंदर यहाँ पर काफ़ी सारी रिलीजेस हैं, जैसे कि यहाँ पर इनका एक्सचेंज आने वाला है, देन ये एक्सचेंज के ऊपर जो टोकन लिस्टिंग है वो यहाँ पर स्टार्ट कर देंगे एंड इसी तरीके से ये फर्दर यहाँ पर मूव करेंगे। साथ ही साथ ये पीयर टू पीयर जो मार्केट स्पेस है उसके लिए जो टेक्निकल रिक्वायरमेंट्स हैं उसकी भी प्रिपरेशन यहाँ पर कर रहे हैं। इसके अलावा 2021 में भी काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर प्लान है। ओवरऑल अगर देखा जाए तो इस प्रोजेक्ट ने काफ़ी सारे एफर्ट डाले हैं अभी तक इस प्रोजेक्ट के लिए इनकी टीम ने। एंड अगर बात करें फर्दर डेवलपमेंट के बारे में तो ऑलरेडी यहाँ पर काफ़ी कुछ प्लान है एंड उसी के अकॉर्डिंग इनकी जो टीम है वो यहाँ पर वर्क कर रही है। सो होपफुली ये जो प्रोजेक्ट है वो आने वाले टाइम में काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो सकता है जिस हिसाब से ये यहाँ पर वर्क कर रहे हैं। सो मैं आप लोग को यहाँ पर हाईली रिकमेंड करूँगी कि आप इस प्रोजेक्ट को एक बार यहाँ पर चेकआउट ज़रूर कीजिएगा। इसके जितने भी लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर पुट कर दूंगी, आप वहाँ से इसको चेकआउट कर सकते हैं। सो, वापस आ जाते हैं हमारे बिटकॉइन के ऊपर। सो, यहाँ पे मैंने चार्ट लिया हुआ है बिटकॉइन एंड यूएसडी का एंड करंट की प्राइस की बात करें तो 19,000 डॉलर के अराउंड पर बिटकॉइन का करंट प्राइस चल रहा है। यहाँ पर अगर हम बात करें सो मैंने यहाँ पर फिबोनाची के अकॉर्डिंग यहाँ पर रिट्रेसमेंट्स एंड एक्सटेंशन लेवल्स जो है वो यहाँ पर ड्रॉ किए हैं। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो 100% का जो हाईएस्ट फेब लेवल है यहाँ पर, उसको यहाँ पर बिटकॉइन जो है वो टेस्ट कर रहा है। एंड यहाँ पर इसने 78 परसेंट का जो फेब लेवल है उसको भी यहाँ पर एक बार उसके ऊपर भी रेस्ट किया है एंड वो यहाँ पर बहुत अच्छा सपोर्ट के तरीके से यहाँ पर डेली रिट्रेस में वर्क कर रहा है। सो, अभी यहाँ पर जो पॉसिबिलिटीज़ बन रही हैं वो ये बन रही हैं कि जिस हिसाब से यहाँ पर चैनल एंड यहाँ पर जो फ्लैग जो मूव कर रहा है, अगर इसी हिसाब से ये मूव करता रहता है एंड यहाँ पर जो टेस्टिंग लेवल है यहाँ पर हाईएस्ट फेब लेवल का, वो अगर एक बार यहाँ पर ब्रेक कर देता है बिटकॉइन, तो फिर हम यहाँ पर देख सकते हैं कि जो राइजिंग फ्लैग पैटर्न है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर जो बिटकॉइन है वो अपवर्ड डायरेक्शन में मूव कर सकता है एंड यहाँ पर हम बहुत ही जल्दी $25,000 पर बिटकॉइन को यहाँ से देख पाएंगे। इसके साथ ही साथ अगर हम करंट सिनेरियो की बात करें कि जिस हिसाब से क्रिप्टो मार्केट के अंदर बिटकॉइन को लेकर इतनी ज़्यादा पॉजिटिविटी चल रही है, यहाँ पर फर्म्स इन्वॉल्व हो रहे हैं, टेक जायंट्स इन्वॉल्व हो रहे हैं, हाल ही में फिर से यहाँ पर जो माइक्रो स्ट्रेटजी कंपनी है, जो फर्म है, उसने फिर से यहाँ पर बिटकॉइन में इन्वेस्टमेंट की है एंड 2574 बिटकॉइन जो है वो यहाँ पर 19,400 के रेट पर यहाँ पर परचेज की है। जब सभी लोग यहाँ पर ये देख रहे थे कि बिटकॉइन अपना ऑल टाइम हाई कैसे यहाँ पर क्रॉस करने वाला है, उस टाइम पर माइक्रो स्ट्रेटजी जैसी फर्म ने अगेन यहाँ पर बिटकॉइन के अंदर इन्वेस्टमेंट की है। सो ये जो पॉजिटिविटी इस टाइम पर मार्केट में चल रही है, कहीं ना कहीं बिटकॉइन के लिए काफ़ी अच्छी चीज़ है एंड बिटकॉइन यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज कर सकता है। बात करूँ मेरी पर्सनल ओपिनियन के बारे में, तो मेरे अकॉर्डिंग मैं यहाँ पर अगर देखा जाए तो 2020 की स्टार्टिंग से ही बुलिश हूँ बिटकॉइन को लेकर एंड मेरा ऐसा पर्सनल ओपिनियन था कि बिटकॉइन हमें 2020 के अंदर काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट देगा। अभी भी मैं बिटकॉइन को लेकर काफ़ी ज़्यादा बुलिश हूँ एंड अगर बात करें दिसंबर मंथ के अंदर, सो अगर बिटकॉइन यहाँ पर 20 के का जो लेवल है वो यहाँ पर अगर क्रॉस कर देता है तो फिर ईजिली हम 23 एंड 25 हाँ, थाउजेंड डॉलर पर जो बिटकॉइन को है वो इसलिए यहाँ पर देख पाएंगे। एंड मुझे ऐसा लगता है कि दिसंबर मंथ के अंदर बिटकॉइन को ट्वेंटी फाइव थाउजेंड डॉलर पर रीच करना कोई बड़ी चीज़ नहीं है, जिस हिसाब से यहाँ पर एडॉप्शन चल रहा है एंड मार्केट में इतनी ज़्यादा पॉजिटिविटी बनी हुई है। एंड साथ ही साथ आपकी क्या ओपिनियन है, आपको क्या लगता है क्या दिसंबर मंथ के अंदर, इस पर्टिकुलर मंथ के अंदर बिटकॉइन कितना जा सकता है, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है एंड हेल्प किया है थोड़ा सा भी बेटर समझने में बिटकॉइन को, सो आप मुझे लाइक करके ज़रूर बताएं। एंड अगर आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है, मेक श्योर कि आप ज्वाइन कर लें, क्योंकि जो भी क्रिप्टो के रिगार्डिंग न्यूज़ एंड अपडेट होती है मैं सबसे पहले आप लोगों के साथ वहीं पर शेयर करती हूँ। एंड अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर कि आप चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दें, क्योंकि इसी तरह की वीडियोस मैं आप लोग के लिए लाती रहती हूँ, जो कि उम्मीद करती हूँ आप लोग के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे। मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में, till then take care and bye bye.